प्रदेश की आठ लोगसभा निर्वा चुटे प्रदेश की आठ लोगसभा चुनाओं में लोगों की ज्यादा से ज्यादा भागीदारी हो इसके लिए पुधानमती नरेंद्र मोदी ने ट्वीटर पर एक नया कैम्पेइन वोट कर शुरू किया इसमें विविन क्षेत्रों के प्रमुख हस्तियों को टैग किया कॉंग्रेस ने जारी की लोगसभा उमिद्वारों की आठवी सुची पार्टी अब तक 218 उमिद्वारों के नाम कर चुकी है घोशित लोगसभा में कॉंग्रेस नेता मौलिका अरजुन खडगे और दिग्विजय सिंग का नाम शामिल समाजवारी पार्टी ने पहले और दूसरे चनल के लिए अपनी स्टार कैम्पेनर की संसोजित सुची की जारी मुलायम सिंग्यादव का नाम है शामिल पहले जारी सुची में नहीं था नाम नमस्कार मैं हूँ संतोष वालमी की और अपसमाचार विस्तार से लोकस्भा चुनाओं के लिए पहले चनल का नामांकन भरने का आज अंतिम दिन है बीस राजियों और केंदर शासित प्रदेशों की 91 सीटों के लिए अगले महने की 11 तारी को पहले चनल का मतदान होगा निर्वाचान आयोग ने कहा है कि एक्जित पूल का प्रसारान लोकस्भा चुनाओं के अंतिम चलन के मतदान के बाद 19 मई की शाम से किया जा सकेगा आयोग ने कहा है कि ये नियम सभी मीडिया और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी लागू होगा जिसमें किसी दल, विशेश, रत्वा, उमीदवार का प्रचार या उसके पती किसी तरह का पूर्वा ग्रह दिखाया जाए परामश में मतदान पूर्व सर्विक्षन बहस विशलेशन शामिल है आयूक का कहना है कि वो चुनाओ की खोशना से लेकर चुनाओ परणाम की खोशना तक प्रसान पर निगरानी रखेगा पुदार मंतीर नरेंदर मोधी ने आगामी लोकसभा चुनाव में लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा भागिदारी सुनिश्चित करने के लिए रविवार को सोशल मीडिया पर एक नया कैमपेन वोट कर शुरू किया उन्होंने ट्वीट कर देशवासियों से मतदान में बर्चड कर हिस्सा लेने की अपील की है अपने वोट कर अभियान के तहट पीम मोधी ने खेल, मनोरंजन और मीडिया से जुड़ी हस्तियों से मतदाताओं के बीज जागरुकता को बढ़ाने की अपील की उन्होंने ट्वीट किया कि मेरे प्यारे भारतवासियों वोट कर कहने का समय आ गया है आगामी लोगसभा चुनाव में सुनिश्चित कीजिए आप और साथ ही साथ आपका परिवार, दोस्त, भारी संख्या में मतदान करेंगे आपके ऐसा करने से देश के भविश पर सकरात्मक प्रभाव पड़ेगा पिये मोदी ने लोगों से अपील की है कि यदि आप वोटरों को जागरुक करने के लिए कोई भी नई पहल कर रहे हैं तो उसकी जानकारी हैस्टेग कर वोट करके साथ साज़ा करें पुदार मंथी ने बालिवोट के दिगज अभी नेताओं अनुपम खेर कबीर बेदी और फिल्म निर्माता शेखर कपूर को टैक कर अपने ट्वीट में कहा कि लोगों ने वैस्विक इस तर पर भारत का मान और संबान बढ़ाया है उन्होंने इन से अपील करते हुए कहा कि वो देशवासियों को अधिक से अधिक मद्दान करने के लिए प्रेइद करें उन्होंने बॉलिवूड अभी नेता आर माधवन को ट्वीट कर कहा कि आपका काम न सिर्फ मररणजन के लिए मानी रखता है आपकी आवाज बेहत मानी रखती है इसलिए अगर आप लोगों को मद्दान के लिए जागरूप करेंगे तो इससे भारत का लोगतंत्र और मजबूत होगा पियम मोदी ने बॉलिवूड के दिगज अनिल कपूर अजय देवगन और माधुरी दिक्षित को टैग किया और ट्वीट कर कहा कि बॉक्स ऑफिस के बाद अब पोलिंग बूथों पर टोटल धमाल का वक्त आ गया है वोट कर मुवमेंट को आपके सपोर्ट से भारत के लोगतंत्र का भविश सम्रद्ध होगा इसी तरह पीम ने टाइम्स डिजिरल के चीफ एडिटर राजेश कालर समेथ मीडिया के कई दिकजों को अपने ट्वीट में टैग करते हुए कहा कि आज की तारिक में भारी तादाद में युवाज चलते फिरते समाचारों से रूबरू होते हैं ऐसे में एक बेहतर कल सुनिश्टित करने को लेकर उन्हें उत्साहित करने का ये माकवूल वक्त है पुदार मत्री मोदी ने नवाट टाइम सहीद कई अन्य मीडिया संस्थानों को टैग किया और ट्वीट कर कहा कि लोगतंद ज्यादा से ज्यादा मत्दान से और मजबूत होगा मैं इनसे लोगों को मत्दान का महत्तो समझाने और ज्यादा से ज्यादा मत्दान के लिए उन्हें जागरू करने की अपील करता हूँ पुधार मत्री ने क्रिकेट खिलारी शिखादवन आर अश्वीन भूवने इश्वर कुमार के अलावा जानीमानी एथलीट की मादास दीपा करमाकर और साक्षी मली को भी अपने ट्वीट में टैग किया गौतलाभे की पधामिंद्री नरेनवोधी पहले भी अपने ट्वीटर हैंडल से विभीन ख्षेत्रों की जानीमानी हस्तियों को टैग कर उनसे लोगों को मत्दान का महत्तो समझाने और ज्यादा से ज्यादा मत्दान के लिए जागरू करने की अपील कर चुके हैं आगरा के आगरा कॉलेज मैदान पर भारती जनाता पार्टी द्वारा विजय संकल्प सभा का आयोजन किया गया विजय संकल्प सभा को संबोधित करते हुए भाजपा अध्यक्ष आमित शाह ने कहा कि एक तरफ अकेली भाजपा और दूसरी तरफ सारे दल मिले हुए हैं और मायवती पर निशाना साथ्ते में कहा कि बुआ भतीजे की सरकार में बारा लाग करून रुपए के घोटाले हुए लेकिन मोधी सरकार में एक रुपए का भी भष्टाचार नहीं हुआ जो सरकार है दस साल तक देश में चली दस साल तक सोन्यामन महां की सरकार चली बीस साल तक है आप भतीजा की सरकार चली भष्टाचार के अलावे कुछ नहीं किया बारा लाग करोड उपए के घपले खोटाले भष्टाचार की भारतिय जंता पायती की नरेंद्र मोधी सरकार को पांक साल पुगा हुआ योगी सरकार को दो साल हुआ अज एक पैसे का भृष्टाचार कारो भारतिय जंता पायती की सरकार पर को नहीं लगा सकता है वहीं मुख्यमंत्री योगी आरेतनात ने अपने समुधन में कहा कि 2014 में सिर्फ मोधी का नाम था अब मोधी का नाम और काम भी है जो भी व्यक्ति भारत की सुक्ष सम्रद्धी की काम ना करता है वो मोधी को पदानमंत्री के रूप में देखना चाहता है उन्हों ने कहा कि प्रदेश में कानून का राज इस्थापित किया गया है लगेवल भारत के विकास को एक नई गती और एक आसा के नए सुरोत के रूप में अनुने भारत को एक नई गिसादी है बलकि विकास का माध्याम चाती मत मज़ग संप्रदाय चेतर भासा नहीं गाउं गरीब किसान नौजवान महलाएं और समाच का प्रतेक तप्ति का व्यक्ति होगा और हर एक व्यक्ति को जिस प्रकार की योजनाएद दी या आगरा उसका कवा है संभ़ लोगसभा कार्यकरताओं की संभश अधनर में पहुंचे बाच्पानेंथा जेपी नडड़ा ने कहा कि इस बार भारती जनतापार्टी उत्तर पुदेश में चोहतर सीते चीतेगी संभल लोकसवक्षित्र के पमासा में जेपी नडडा ने कहा कि पुलवामा के हमले के बाद देश के पधानमती नरेंदर बोधी ने पड़ोसी मुल्क से कहा कि तुम बहुत बड़ी गलती कर चुके हो और इसके कीमत तुम्हें चुकानी पड़ेगी जिसके बाद तेश तारी को हमारी सेना एरिस्टाइक करके वापस भी आ जाती है वहीं कॉंग्रेस पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा कि विनाश काली विपरीत बुद्धी कॉंग्रेस अध्यक्ष उन आतंकियों को जी कहकत पुकारते हैं संबल समेथ पूरे संबल संबल होकर के सबल होकर कि 73 नहीं 74 से उपर सीटने लेकर के हम विजय हासिल करेंगे बहुत अच्छा वाता हूं देखने को मिला है लोग मोदी जी के फिर से प्रधान मंत्री बनाने के लिए इच्छुक है और परमेश्वलाल सेनी यहां से प्रत्य संबल ने भातियनता पाटि के प्तियाशी संतोष कंगवार के समथन में विजय संकल्प सभा पर कर बरेली में चुनावपरचाट की शुरुआत की सभा को समधित करते हुए उन्होंने कहा कि 24 मार्च से चुनावपरचाट की शुरुआत उन्होंने इसलिए की है क्योंकि आज ही के दिन पूर्व पधानमत्री मुराजिय देशाई ने पहली बार देश में अमर्जन्सियों और अन्याय के विरुद्ध अपनी सरकार बनाई उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ने गाउं गरीब और किसान के लिए काम किया है और केंद दोबारा सरकार बनने पर जन्ता को आर्थिक आधार पर सभी नौकरियों में आरक्षर देगा उन्हों ने कहा कि भार्ती जनता पार्टी ऐसी पार्टी जिसने अपने संकल पत्र पर भी जनता के मन की बात को आधार बनाया है अब इस प्रिश में लागू कर दिया गया है तो सबसे पहले रेल्वे की सवालाग लोगों की पर्ती में हमने 10 प्रतिशेक इक्राविकली वीकर सेक्षिन के लिए आरक्षम रखा है जिस देज कती से दिकास जिस पकार से लौ अडर कानून विवस्ता उत्तर प्रदेश में सुद्री है जिस पकार से अन्य अन्य लूग साए आप सबको घरों तक पहुँची है फिरिए पाढ़ संगे जिबदारी हम सबकी रहे हैं पहले चुनाओं के नामागन के ठीक एक दिन पहले सभी दलों ने अपने उमिद्वारों की एक और सूची जारी की लोगसभा चुनाओं के लिए भात्री जनता पार्टी ने अपनी सात्वी सूची जारी की बीजेपी की इस लिस्ट में नो उमिदवारों के नाम शामिल है बीजेपी की सूचे के मताबिक पार्टी ने 36 गड़ की सभी सीटों पर नए चेहरे को मौका दिया है इस सूचे में 36 गड़ की छे उमिदवारों की खोशना की गई है जिसमें राजनन्द गाउं से मौझूदा सांसत अभीशे सिंग की जगा संतोष पांडे और राइपूर से रमेश वैश की जगा सोनी को ठिकट दिया गया है कोरबा से जोतिनन दुबे, विलासपूर से अरुन साव, दुर्ग से विजय बगहिल और महासमुद से चुनीलल साहु को मैदान में उतारा गया है पार्टी ने रविवार को जारी सूची में तेलंगाना, मेगाले और महराष्ट से एक-एक उम्मीदवार की नाम का एलान किया वरिष्ट बीजेपी ने ता, एसस अहलुवालिया ने दाजिलिंग से चुनाव लडने में असमा थता जताई पार्टी ने देर शाम दाजिलिंग से राजू विष्ट को एंडिये उम्मीदवार बनाया इससे पहले बीजेपी ने शनिवार को 46 उम्मीदवारों की एक लिस्ट जारी की थी इस सूची में जैन सिना को हजारी बाग से टिकट दिया गया है वही अनुराक ठाकूर हमीरपूर और शिपत नाई को उत्तरगी गोवा नरेन सिंग्तोमर को मुरैना जनादन मिश्र को रीवा और राके सिंग्तोमर को जबलपूर से टिकट दिया गया है बीजेपी ने अब तक कुल 307 उम्मीदवारों के नाम खोशित कर दिये है समाचार और भी हैं पहले लेते हैं चोटा सा गिराम अब मेता जनता के द्वार दावों और वादों की होगी परतार क्या चाहती है जनता नेताओं का रिपोर्ड का आठ जनता के हाद लोगतंत्र का उस्षव जनता है भागिदार देखिए जनादेश 2019 27 मार्ज से रोजाना शाम साड़े साथ से आठ बजे डीरी उत्तर प्रदेश पर कॉंग्रेस ने उत्तर प्रदेश, मध्यप्रदेश, करनाटक, उत्राखंड और मलिपुर में लोगसभा की 38 और सीटों के लिए उम्मीदवारों के नाम खोशित कर दिये हैं पार्टी महासेचिव मुकुल वासनिक की और से जारी सूची में के मताबिक पार्टी के वरिष्ट नेता दिगविजा सिंग को भोपाल से उम्मीदवार बनाया है वहीं लोगसभा में कॉंग्रेस के नेता मलिका अरजुन खडगे को गुलबर्ग सीट से पार्टी ने चुनाव उम्मीदवार बनाया है मीनाक्षी नटराजन को मध्यप्रदेश के मनसौर सीट से पार्टी ने अपना उम्मीदवार बनाया है जबकि रतलाम संसद्य सीट से कांकी लाल भूरिया प्रत्याशी होंगे पार्टी ने लोगसभा उम्मीदवारों की आठवी सुची जारी लोगसभा का चुनाव लड़ेंगे पिछले लोगसभा चुनाव में इस सीट से अखलेश यादव के पिता मुलायम सिंग यादव ने जीत दर्च की थी समाजवादी पार्टी की तरफ से जारी नई सुची में सिर्फ दो नाम ही शामिल है आजम खान रामपूर लोगसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे अखलेश यादव के पिता मुलायम सिंग यादव का नाम भी शामिल किया गया है पार्टी की तरफ से जारी एक विग्यप्ति के मताबिक चालिस इस्टार पुचारक मैदान में होंगे इसमें अखलेश यादव के अलावा उनकी पतनी डिंपल यादव भी है इनके अलावा राम गुपाल यादव, जयाबच्चन, आजम खां का नाम भी शामिल है सफ़ा परवक्ता राजेन चौधरी और राम गोविन चौधरी भी स्टार पचारकों की सूची में शामिल है इनके अलावा पूरो मंतरी अहमद हसंद, जावेद अलिखां, तेजपताप यादव और प्रदेश अध्यक्ष नरेश पटेल का नाम भी इसूची में शामिल है बिहार में महागडबंदन के दूसरे चर्णकी सीटों के बटवारे की कोशना करती गई है महागडबंदन ने साजा प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए कहा कि महागडबंदन ने सीटों का बटवारा सरुसम्मदी से किया है भागलपूर से शैलेश कुमार और बूलो मंडल और बांका से जैप्रकाश नारान यादव राजत की उमीदवार होंगे तो वहीं कॉंग्रेश किशन गंज कठियार और पूनिया से चुना मैदान में अपने प्रत्यासी उतारे की और भागलपूर और बांका जो है वह रास्तिय जन्ता दल के खाता में है तो भागलपूर से श्री सेलेश कुमार और बूलो मंडल जो हमनों के सांसद हैं उनको प्रत्यासी बनाया गया है और बांका से शिर्जय परकास्ट नरान यादव जो शांसद हैं और हमारे संसलिय दल के नेताग्याएं पार्लामेंट में उनको बांका से सांसद बनाया गया है जो शीब की घोसना की गई है किसंगरन का चयार को बिए यह वात जो कहें हो सट है और जहांतक का वास है अभी हमारी बिल्सक्रामेश लिए हमारी पार्टी की कुशितिया और नियम हैं उसी के ताथ हमारे कंडिय को अन्याख भोसित होंगे अभी सिर्जीद की घोसना करने के क निए को जहारकंट में माहागणंतर निया सिट यह जारकंट में का ईल्लान कर दिया जारकंट में गॉल्चाउध साथ जार्खंट मुक्ति मोचा चार जारखंट विकास म два सीटों पर लोग सवाचना सीनadर में हैं कि कौंग्रेस साथ सीटों पर चुना हो लड़ेगी जार्खन मुक्ती मुर्चा चार चुना लड़ेगी जार्खन विकास मोर्चाद दो सीटों पे चुनाव लड़े हैं। राज़त के लोग अभी तयार नहीं हुए हैं। उसमर चर्चा चल रही है। कॉंग्रेस के लोग इसका प्रयास कर रहे हैं। और उनके लिए पलामू सीट को कॉंग्रेस ने इस हमती बनाई है कि उनके लिए पलामो सीट छोड़ा जाए। दिव्यांग मद्दाताओं के लिए विशेश व्यवस्था की है। जिला प्रशासर ने दिव्यांग मद्दाताओं के प्रतिर बूत पर वीलचेर उपलब्द कराने की बात कही है। साथ ही दिव्यांग मद्दाताओं के उनके घर से पोलिंग बूत तर्कलाने ले जाने के लिए यी रिक्षा की भी विवस्था की गई है। समाचार और भी हैं पहले लेते हैं छूटा साविरा देश का सबसे बड़ा चुनाओ हर पार्टी का असर हर नेता की खबर चुनाओ पर क्या है जनता की राय चुनाओी सुर्खियां सिर्फ डीडी यूपी पर रोजाना शाम चार बजे दो नावालिक हिंदू बहनों के अगवा करने की मामले की जानकारी मांगी है सुष्मा सुराज ने पाकिस्तान इसित भारती उचायोग से इसकी रिपोर्ट मांगी है सुष्मा सुराज ने ट्वीट किया कि मैने भारती उचायोग से इस बारे में रिपोर्ट भेजने के लिए कहा है होली की शाम सिंध की दो बहनों का अपरण हुआ जिन में से एक की उम्र पंदरा और दूसरे की तेरा साल बताई जा रही है फवाद चौद्री के ट्वीट पर सुष्मा ने कहा कि ये मैने केवल रिपोर्ट ही मांगी है और इसमें ही घबडा जाना आपके अपराद भाव को दिखाता है सिंद प्रांथ के गोट की जिले में होली के दिन दो बहनों का अपरण किया गया और उनका धर्म परिवरतन करवा कर निकाह करवा दिया गया घटना के विरूध के बाद पुलिस ने अफायार दर्ज कर दी है इस घटना के विरूध में किये गए प्रोदर्शन में दोनों बहनों के पिता भी शामिल हुए थे बाजबा नेता राधनाज सिंग ने अपने संसेजिक शेतर लखनों में होली मिलन कारिक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि लखनों विश्व इस तरिये शहर स्वर्गे अटल विहरी बाजबई जी का सपना था लखनों को बेहतर करने के लिए हमने लगातार काम किया है जो काम बचे हुए हैं उन्हें पूरा किया जाएगा। प्रत्याशी की रूप में पार्टी ने लखनों के लिए हमारा चेयन किया है निर्णे आप लोगों की हाथ है। इसके लिए ही लगातार मैं प्रयत्ने कर रहा हूँ। और इतना मैं आपको यकीन देलाना चाहता हूँ। जीतना अब तक हुआ है। आगामी पांच वर्सों में मैं पूरी टाकत लगा दूँगा कि इससे और अधिक जो हो सकता है इस लखनों बहाने गर के लिए। चुनाओ की घोषना हो चुकी है प्रत्याशियों की भी घोषना हो चुकी है और फिर से प्रत्याशी के रूप में सब के बीच यहां पर में मौदून हूं। और मैं नहीं जानता कि आप क्या करेंगे, कैसे करेंगे, यह फैसला आपको करना था. इसका मकसद फिंटेक में लगातार भारत की पुदानता को आकार पुदान करने की साथ साथ, भविश की रणनीती पर विचार विमर्श भी होगा. इसके अलावा यहापक वितिये समावेशन के कदमों पर भी विचार विमर्श करना है. भारत में कोई मरीज खून के अभाव में अब जिन्दगी की जंग नहीं हारेगा. मेरट के युवाओं ने एक ऐसा मोबाइल एप जिसमें पूरे भारत के बलड डोनेट करने वाले रिजिटर्ड होगे. जब भी किसी को किसी भी जिले में बलड की जरुवत होगी, वो उस मोबाइल एप के माध्यम से कॉन्टेक्ट करके बलड डोनेट करने वाले व्यक्ति से संपर करके बलड ले सकेंगे. एंगरी यूथ संस्था द्वारा एंगरी यूथ बलड एप का शुभारम किया गया. एंगरी यूथ के अध्यक्ष शुभंगुपता ने बताया कि इस आ एंगर विलड एप की लॉंचिंग की है प्रोब्लम बता देता हूं फाइदों से पहले प्रोब्लम ये है कि ब्लड का ब्लैक मार्केट होता है हम लोग शुरु डोनेट करते हैं किसी की जान बचाने के लिए और जो ब्लैक मार्केट करते हैं वो उस ब्लड को एमाउंट में बेस्ते हैं तो अब क्या होगा कि हम लोगों की एप में डोनर्स रिश्टर्ड होंगे और जिसे विलड चीए वो उनके सामने लिस्ट खुलकर आ जाये करेगी वो डिरेक्टली डोनर्स से कॉंटेक्ट में आके हुस्पिटल में बुला के विलड ले लिया करेंगे यानि कि भी सोटे जो ब्लड रहती थी वो खतम कर देंगे और भी कई तरीके के इसके फाइद है यह बच्चे जो है बहुत अच्छा काम करते रहें अभी इनका एक विचार इनके दिमाग में आया कि क्यो ना हम इस तरह की एक ब्लड एप डेवलप की जाए जिससे जो है किसी को भी जो है अगर कभी ब्लड की कोई requirement हो क्योंकि ब्लड ऐक ऐसी चीज है जिसका जो है इसमें कोई जाती धर्म नहीं होता है इसमें केवल ब्लड होता है और यह ब्लेड जो है किसी के जीवन को कभी भी बचा सकता है आज भी हमारे देश में बहुत सारे लोग केवल इसी वज़ तो बिना किसी पैसे के बिना किसी उसके जो है उस एप के अंदर ये फैसिलिटी है कि आप जूए जिसको भी ब्लड की रिक्वारमेंट है वो उसमें डालके और इमिजिट जो है ओ वह मैसेज जो है जितनी भी हमारे वोलिंटेर्स हैं उनके पास पहुच जाएगा और आपको जो तुरंत जो है उसको ब्लड का एविलेबल कराया जाएगा राश्टी लोगदल के राश्टी प्रवक्ता अनिल दुबे ने मतुरा प्रत्याशी हेमामालनी पर आचार सहीता के उलंगन का आरूप लगाया है उन्होंने बताया कि विभिन समचार चैनलों में मतुरा प्रत्याशी हेमामालनी के केंट वाटर प्यूरिफायर का विग्यापन लगाता दिखाय जा रहा है जो आचार सहीता का उलंगन है राश्ट्रे प्रवक्ता आनिल दुबे ने मुख्य निर्वाचन अधिकारी एल वेंकटेश्वर लू को आचार सहीता के उलंगन का अज्यापन सोपार मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने विग्यापन पर कारवाई का आश्वासन दिया है गोसित उम्मीद्वार स्रीमती हेमा मालनी उनके द्वारा केंट water purifier का विग्यापन दिया गया है और वो सारे समाचार पत्रों में सारे निव चैनलों पर वो विग्यापन दिखाय जाता है जिस विग्यापन में उन्होंने पानी का प्रयोग करने की आपील की है जो कि किसी भी चीज़ की अपील आचार सहिंता का उलंगन आता है चुनाव आयोग या तो उस पर रोक लगावे या उस विग्यापन का खर्चा स्रीमती हिमा माली के चुनाव में जोड़ने के आदिश देने का काम करें मुख्रिchi E financiers न अधिकारी ने हमें आसवसन दिया है कि वो इस पर वीचारों परांद कारवाही करें क्रिकेट आईपील के रविवार के पहले मकावले में कोलकाता नाइट राइजर्स ने संराइजर्स हैधराबाद को 6 विकर से हरा दिया है कुलकाता ने टॉस जिकर पहले गेंद बाजी करने का फैसला किया। इस साल आईपियल में वापसी करने वाले डेविट वार्नर ने हैधराबाद को शांदार शुरुआती। वो 85 रन बना कर आउट हुए। जौनी बेरस्टू 49 रन और विजर शेंकर के 40 रन की बदालत। थपा ने 35 और राणा ने 68 रन का योगतान दिया। मुश्किल दिख रहे लक्ष को एड्रेसल ने शांदार शॉर्ट्स की बदालत आसान बना दिया। उन्होंने 19 गेंदों पर 49 रन बनाए। आखिर में शुब मनगिल ने अपनी टीम की जीत सुनिश्चित कर दी। और अंत में प्रमुक्समाचारी बात फेर। ट्विटर पर एक नया कैंपेंड वोट कर शुरू किया। इसमें विभिनिक शेतरों के प्रमुक हस्तियों को टैग किया। कॉंग्रेस ने जारी की लोगसभा उमिदवारों की आठवी सुची पार्टी अब तक 218 उमिदवारों की नाम कर चुकी है कोशित। लोगसभा में कॉंग्रेस नेता मलिकार जुन खड़ गी और तिगुजय का सिंग का नाम है इसमें शामिल। समाजवादी पार्टी ने पहले और दूसरे चरण के लिए अपने स्टार केंपेनर की संसोधी सुची की जारी। मुलायम चिंग यादव का नाम है शामिल। पहले जारी सुची में नहीं था नाम। इसी के साथ समाचाथ समाख फुर। नमस्कार। झाल झाल